प्रिया का एक अलगी रूप जहां नंदनी प्रिया को चालेंज करने के लिए पहुँचेगी कि प्रिया की इतनी महनतों के बाद भी राम उससे दूर हो गया यहां तक की राम उसे और पीभू को भूल भी गया है जिस पर प्रिया जोर-जोर से हस्ती नजर आएगी और नंदनी काफी नवस हो जाएगी कि प्रिया इतनी difficult situation में होते हुए भी इतनी तेस-तेस कैसे हस सकती है प्रिया कहेगी कि वो तो नंदनी कपूर के उपर हस रही है जिसे लगता है कि वो जीत चुकी है जबकि ऐसा नहीं हुआ है क्योंकि राम को सब कुछ सच पता चल चुका है थोड़े टाइम के लिए सिर्फ वो भूला है लेकिन उसे एहसास इस बात का है कि वो प्रिया से ही प्यार करता है प्रिया बहुत ही confidently और बहुत ही powerfully नंदनी को यहाँ पर challenge करेगी कि अगर राम को इस बार कुछ भी याद नहीं है लेकिन प्रिया को तो सब कुछ याद है और वो दुबारा से कभी भी अपनी मर्जी से राम की life में लौट सकती है नंदनी यहाँ कहेगी कि प्रिया को depression हो गया है वो कृष्ट को कहेगी कि इसे किसी अच्छे डॉक्टर के पास लेकर जाए जिस पर प्रिया कहेगी कि उसे कुछ नहीं हुआ है लेकिन अब नंदनी कपूर को असली में depression की दवाईयां खानी स्टार्ट कर देनी चाहिए क्य वो राम के लिए अपनी किस्मत से भी लड़ जाएगी लेकिन पीछे नहीं हटेगी और अपना पूरा दम लगा देगी on the other hand राम और वेदिका की ये तस्वीर वाईरल हो रही है जहां पर ये दोनों एक साथ डान्स करते नजर आ रहे हैं